Hello friends, welcome back to my channel JSSC वाला। चलिए दोस्तों, आज हम लोग INDIAN GEOGRAPHY का क्वेश्चन करेंगे, पचास क्वेश्चन करेंगे, ठीक है। इसको भी सेट वाइज में करेंगे हम लोग, पचास पचास का इसका टारगेट रखे हैं, ठीक है। और जैसे ही कुछ नियोजन नीति के बारे में कुछ अपडेट होता है तो हम लोग इसको स्पीड थोड़ा बढ़ा देंगे। अभी दो क्लास डेली चल रहा है, दो या तीन क्लास, तो यदि सीजीएल का स्टूडेंट होंगे तो जरूर देखिएगा दोस्तों, आप लोग के लिए इतना किया जा रहा है और आप ही को, आप ही लोग को फायदा होगा देखिएगा तो, क्योंकि क्वेश्चन बहुत बेहतरीन तरीका से प्रीवियस ईयर क्वेश्चन है लगभग JPSC assistant engineer, JPSC, JPSC में क्वेश्चन आया हुआ है, जेई में क्वेश्चन आया हुआ है, प्रीवियस ईयर एसएससी, सब पूरा कंबाइन करके पूरा एक करके कराया जा रहा है आपको, ठीक। काफ़ी इंपॉर्टेंट हो सकता है एग्जाम पॉइंट ऑफ व्यू से, काफ़ी इंपॉर्टेंट, ठीक है, सचिवालय के लिए। तो यदि हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया, चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिए और हमारे टेलीग्राम चैनल JSSC वाले पर जुड़ जाइएगा, वहाँ पे इसका पीडीएफ दे देंगे ताकि आप लोग रिवीजन कर सकते हैं बाद में, ठीक है दोस्तों। तो चलिए हम लोग करते हैं क्लास को स्टार्ट बिना किसी देरी किए हुए। INDIAN GEOGRAPHY पार्ट वन करेंगे। ऐसा प्रश्न नहीं किया आपने तो सीजीएल के लिए कुछ नहीं किया। जी हाँ दोस्तों, डायरेक्ट क्वेश्चन आपको देखने को मिल सकते हैं यहाँ से। इस बार सचिवालय पर चाहे जो हो जाए, चाहे जब ले, मार्च में, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, जब भी ले, एक सीट होना चाहिए, कहने का मतलब समझ रहे हैं ना। चलिए पहला क्वेश्चन, प्रस्तावित समुद्र मार्ग समुद्र सेतु, Sethu Samudram is the canal pass through which, Sethu Samudra नहर किस समुद्री गलियों से होकर गुजरती है, क्वेश्चन पूछा हुआ है, ठीक है। मन्नार की खाड़ी, मलक्का स्ट्रेट, ठीक है, गोल्फ ऑफ कच्छ, कच्छ की खाड़ी, अंडमान एंड निकोबार। तो सेतु समुद्र कहाँ से होकर गुजरता है? गोल्फ ऑफ मन्नार, कहाँ से? मन्नार की खाड़ी। इसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा। चलिए लोकटक लेक बताइए क्या है। लोकटक एक लेक है जो कि मणिपुर में फर्स्ट फ्लोटिंग लेक है, ठीक है, मणिपुर में, याद रखिएगा। लोकटक मणिपुर, लोकटक मणिपुर फ्लोटिंग लेक है, ठीक है। लेक है क्या है? झील है एक तरह के। पचास क्वेश्चन करना थोड़ा स्पीड में करेंगे। चलिए शिव समुद्र फॉल किस नदी के किनारे स्थित है? शिव समुद्र फॉल बताना है। तो शिव समुद्र फॉल कौन सा नदी के किनारे है? कृष्णा, गोदावरी, कावेरी, महानदी। तो शिव समुद्र फॉल जो है कावेरी नदी के किनारे, कहाँ पे? कावेरी नदी। चौथा नंबर आइए, the fertile land between two rivers is called, दो नदियों के बीच की उपजाऊ भूमि को क्या कहते हैं? डोआब बोलते हैं। तो इसका आंसर दिया हुआ है, इसमें कोई दिक्कत वाली बात नहीं है। चलिए प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी कौन सी? Which is the longest river of peninsular India? बताइए, क्वेश्चन कई बार आ चुका है, तो कौन सा बताइए? तो गोदावरी जो है longest river of peninsular river, प्रायद्वीपीय भारत की सबसे लंबी नदी गोदावरी है। चलिए छठा नंबर आइए, निम्न में से किस नदी को दक्षिण गंगा का नाम, दक्षिण गंगा के नाम से जाना जाता है? बताइए, दक्षिण गंगा के नाम से किसे जाना जाता है आपको बताना है। JPSC असिस्टेंट इंजीनियर में क्वेश्चन आया हुआ था ये दो हज़ार उन्नीस वाला, जिसका ज्वाइनिंग अभी जो हो चुका है, असिस्टेंट इंजीनियर पता ही होगा, एक दो महीने पहले जिसका रिजल्ट दिया उसमें आया हुआ क्वेश्चन था, पी पीटी में क्वेश्चन आया हुआ था, ठीक है। चलिए बताइए, तो किसको बोलते हैं? तो गोदावरी को बोलते हैं दक्षिण गंगा, गोदावरी को। रेलवे में भी आ चुका है, एसएससी में भी आ चुका है ये question. Which of the flowing river originate out of India, बताइए निम्नलिखित में से कौन सी नदी भारत से निकलती है? आउट ऑफ इंडिया कौन सी नदी भारत से निकलती है, ठीक है, आउट ऑफ इंडिया बोल रहा, भारत से नहीं निकलती, जो इंडिया से बाहर। ब्यास, रावी, झेलम, ये सब ठीक है। सात का क्या हो जाएगा? देखिए ये क्या, ब्यास, रोहतांग पास, रावी, रोहतांग पास जम्मू कश्मीर, झेलम जम्मू कश्मीर, और ये मानसरोवर लेक तिब्बत, बता ये इसका आंसर ए हो जाएगा, ठीक है, सात के ए। निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमालय से परे है? Beyond the Himalaya. Which of the following river is beyond the Himalaya, बताइए। निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमालयन से परे है? गंगा, यमुना, सतलज, रावी। तो कौन सा होगा? सतलज हो जाएगा। कौन सा? सतलज इसका आंसर हो जाएगा। Which of the following river originate beyond, निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमालयन से परे निकलती है? बताइए। निम्नलिखित में से कौन सी नदी हिमालयन से परे निकलती है? इंडस, सरस्वती, गंगा, यमुना। तो क्या होगा इसका आंसर? इंडस हो जाएगा। चलिए, भागीरथी और अलकनंदा कहाँ मिलती है सो पूछा हुआ क्वेश्चन, ठीक है। भागी एक क्वेश्चन हम एक छो, छोटा वीडियो के माध्यम से करवा चुके हैं, ठीक। कर्णप्रयाग, देवप्रयाग, रुद्रप्रयाग, गंगोत्री कहाँ कहाँ निकलती है सब बता चुके हैं। तो बताइए भागीरथी और अलकनंदा कहाँ कहाँ मिलती है जाके ये? तो ये मिलती है देवप्रयाग में। कहाँ पे? देवप्रयाग में, ठीक है। चलिए, भारत में निम्नलिखित में से कौन सा नदी तलछट से बहती है? Flow, which of the following rivers flow from sediment in India, sediment in India बताना है आपको, ठीक है। तो कौन सा होगा? Flows from the sediment in India मतलब तलछट से बहती है तो गंगा नदी। कौन सा नदी? गंगा नदी। Which of the following river does not form a delta, delta form कौन नहीं करता है? नर्मदा और एक ताप्ती। दो एग्जाम्पल याद रखना आपको, नर्मदा और ताप्ती, दो एग्जाम्पल बेस्ट एग्जाम्पल क्वेश्चन आते हैं। तो इसका आंसर क्या हो जाएगा बताइए? बारह का, तो बारह का डी हो जाएगा, ठीक है। डेल्टा नहीं बनाती है, नर्मदा और ताप्ती एग्जाम्पल में होगा, मारिएगा उसको। नर्मदा घाटी निम्नलिखित से किस राज्य का हिस्सा नहीं है? Which of the following state not a part of Narmada valley, Narmada valley किसका नहीं? मध्य प्रदेश, राजस्थान, गुजरात, महाराष्ट्र। बताइए नर्मदा वैली किसका नहीं है सो पूछा हुआ है, तो ध्यान देना आपको। तो मध्य एमपी का तो है, राजस्थान का नहीं है, गुजरात का है और महाराष्ट्र का, इसका मतलब राजस्थान इसका आंसर हो जाएगा, ठीक है। नर्मदा वैली राजस्थान का पार्ट नहीं है। चलिए चौदह नंबर आइए।
चलिए कंसीडर द फॉलोइंग पेयर बताना, which of the following correctly, कौन सा करेक्टली मैच है, ठीक। चंबल यमुना नदी का ट्रिब्यूटरी है, सही बात है ये, ये तो बात बिल्कुल सही है, चंबल यमुना नदी, ठीक है। सोन नदी नर्मदा, नहीं ये गलत बात है, गंगा का है। मनास ब्रह्मपुत्र असम, ये भी सही बात है। इसका मतलब कौन सही है? वन और थ्री सही है। कौन सही है? वन और थ्री सही है। Which of the following rivers form estuary, निम्नलिखित में से कौन सी नदी मुहाना बनाती है? तो वही नर्मदा और ताप्ती मुहाना बनाती है। नर्मदा और ताप्ती पश्चिम फ्लोइंग नदी है जो कि मुहाना बनाती है, तो नर्मदा इसका आंसर हो जाएगा। चलिए सवाल नंबर देखिए, सही मिलान करना आपको, क्या करना है? सही मिलान करना है। तो जबलपुर, जबलपुर एमपी, मध्य प्रदेश नर्मदा, मतलब ए का सेकेंड, ए का सेकेंड, ठीक है। पेरिस फ्रांस, कौन सा नदी है बताइए? सीन, पेरिस फ्रांस सीन, ठीक है, मतलब कहाँ के बी का सेकंड थर्ड। लंदन, लंदन में कौन सा है? थेम्स, थेम्स, ठीक है, इसका आंसर फोर। लाहौर में, लाहौर में राबी, तो इसका आंसर टू थ्री फोर वन, इसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा। याद रखना पेरिस याद रखना, पेरिस सीन याद रखना, ठीक है, फ्रांस पेरिस। और ये क्या कौन था? लंदन वाला याद रखना है, थेम्स, ठीक है दोस्तों, तो इसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा। चलिए important river of India desert बताना है, कौन सा नदी इंपॉर्टेंट है, राजस्थान की एक महत्वपूर्ण नदी है? नर्मदा, लूनी, कृष्णा, ब्यास, तो कौन सा है? लूनी रिवर। चलिए अठारह नंबर आइए, माजुली दुनिया का सबसे बड़ा द्वीप, नदी द्वीप किस राज्य में स्थित है? माजुली आइलैंड कहाँ पे है ये? तो आसान क्वेश्चन ये, ये आसाम में है। कहाँ पे? आसाम में है। चलिए which of the following Tibet में नदियों के निम्नलिखित समूह का उद्गम स्थल है? Which of the following groups of river have their source of origin in Tibet, बताना है। तो तिब्बत ब्रह्मपुत्रा का तो तिब्बत में ही है, ठीक है, मानसरोवर, ठीक है, इंडस सतलज, सब, सब सारे का ओरिजिन तिब्बत, ब्रह्मपुत्रा इंडस सतलज, ब्रह्मपुत्रा इंडस सतलज, इसका आंसर यही हो जाएगा। क्या पूछा हुआ है? और उद्गम स्थल ब्रह्मपुत्रा इंडस सतलज, सभी का ये तिब्बत है, ठीक है, इसका आंसर फर्स्ट हो जाएगा। नेक्स्ट ऑप्शन पढ़ना ही नहीं है।
Which of the following was not a purpose of building Farakka barrage? Farakka barrage के निर्माण के लिए निम्नलिखित में से कौन सा उद्देश्य नहीं है, नहीं था? चलिए बताइए। बांग्लादेश में बहते पानी की जांच, सही बात, ये उद्देश्य था। कोलकाता पोर्ट के सिल्टिंग की जांच, ये भी उद्देश्य था फरक्का बैराज का। कोलकाता बंदरगाह के कटाव को रोकना, preventing erosion of Kolkata port, सही बात है। गंगा नदी में नेविगेशन करने के लिए नहीं, ये गलत बात है। फैसिलिटेटिंग नेविगेशन गंगा रिवर, ये फरक्का बैराज से रिलेटेड कुछ नहीं है। इसका मतलब कौन गलत है? इसका आंसर डी, डी जो गलत है, ठीक है। इक्कीस नंबर आइए। दक्षिणी प्रायद्वीप में कौन सा नदी भारत में दूसरी सबसे बड़ी नदी बेसिन है? Which river in the southern peninsula है the second largest river basin in India? Godavari, Krishna, Kaveri, Mahanadi. तो आसान क्वेश्चन है ये, तो कौन सा हो जाएगा? इसका आंसर गोदावरी हो जाएगा। बाईस, निम्नलिखित में से कौन सी नदी एक मुहाना बनाती है? तो मुहाना बनाती है नर्मदा और ताप्ती, वही क्वेश्चन है, नर्मदा और ताप्ती मुहाना बनाती है, ठीक है, इसका आंसर डी हो जाएगा। चलिए तेईस नंबर, दामोदर नदी को बंगाल का दुख कहा जाता है, because क्यों कहा जाता है वो पूछा हुआ क्वेश्चन है। क्यों कहा जाता है? क्योंकि अक्सर बाढ़ आ जाता है यहाँ पे, इसीलिए कहा जाता है। मृदा अपहरण का कारण बनता नहीं, खतरनाक झरनों की संख्या गलत बात है, एक बारहमासी नदी भी है, मतलब कि गेट फ्लडेड ऑफेन, अक्सर बाढ़ आ जाती है इसकी, इसीलिए सौरव बंगाल बोला जाता है इसको। चौबीस नंबर आइए, मुल्ला मुत्था नदी के किनारे कौन सा शहर बसा हुआ है? मुल्ला मुत्था, बताइए कौन सा नदी किनारे? सूरत, अहमदाबाद, नागपुर, पुणे, बताइए तो कौन सा होगा? पुणे हो जाएगा। इसका आंसर क्या हो जाएगा? पुणे हो जाएगा। पच्चीस नंबर आइए, ब्रह्मपुत्रा नदी को डैश के रूप में जाना जाता है क्योंकि यह अरुणाचल प्रदेश में प्रवेश करती है। हम्म, बताइए कौन सा? दिबांग, दिहांग, कंफ्यूजन बहुत है, सुबानसिरी, धनसिरी, बताइए पच्चीस का। तो क्या होता है? दिबांग, दिहांग या दिबांग, बताइए। हैंग, दिहांग, ठीक है। The river Brahmaputra is known as the Arunachal Pradesh Dihang नदी, कौन सा? Dihang, D I H A N G, यही होता है ना कि उल्टा होता है कुछ? एक मिनट, चलिए चलिए दोस्तों बताइए कौन सा होगा। चलिए पच्चीस का क्या, दिहांग, इसका राइट आंसर हो जाएगा, ठीक है। कंफ्यूज हो रहा था थोड़ा सा, देख रहे थे, ठीक है। दिहांग, दी हैंग, देखिए दी बैंग है, दी हैंग है, तो कंफ्यूज मत होइएगा, एच वाला आंसर होगा दी हैंग। ये अक्सर गलती हो जाता है एग्जाम में, हैंग, ठीक है। छब्बीस नंबर आइए, the highest Ravi नदी पर उच्चतम बहुउद्देशीय बांध है, हाईएस्ट पर multipurpose dam built on which the river Ravi. बताइए रावी नदी पे कौन सा डैम है बताइए। भाखड़ा नंगल तो सतलज पे है, रंजीत सागर डैम जो है वो रावी नदी पे, ठीक है, रंजीत सागर डैम वो रावी नदी पर है। चलिए मैच the column करना है आपको। तुंगभद्रा, तुंगभद्रा कहाँ पे ये? कृष्णा नदी कर्नाटका, इसका मतलब चार हो जाएगा यहाँ। तुंगभद्रा चार कर्नाटका। लोअर भवानी तो ये तमिलनाडु। इडुक्की, इडुक्की कहाँ पे? केरला। नागार्जुन सागर आंध्र प्रदेश। कहने का मतलब चार तीन दो एक दो, चार तीन एक दो, मतलब सी is right answer, ठीक है। तो तुंगभद्रा कर्नाटका याद रखना है, लोअर भवानी तमिलनाडु, लोअर भवानी तमिलनाडु, इडुक्की केरला और नागार्जुन आंध्र प्रदेश, ठीक है। इसका आंसर सी हो जाएगा। चलिए अट्ठाईस नंबर आइए, where is Nathpa Jhakri power project? ना, ना, नाथाप झांकरी परियोजना कहाँ स्थित है बताइए। तो ये कहाँ पे है? तो ये हिमाचल प्रदेश में है। कहाँ पे? हिमाचल प्रदेश में, ठीक है। The joint river valley venture of India and Nepal, Bharat और नेपाल के संयुक्त नदी घाटी उद्गम क्या कहलाता है बताइए। गोमती, चंबल, दामोदर, कोसी। तो कौन सा होगा? इंडिया और नेपाल का पूछा हुआ है ना क्वेश्चन, फिर से देख लेते हैं एक बार। क्या था? The joint river valley, क्या था क्वेश्चन, एक बार देख लेते हैं इधर कहाँ गया। भारत और नेपाल की संयुक्त नदी घाटी उद्गम है। The joint river valley venture of India and Nepal is Gomti, Chambal, Damodar, Kosi, India और नेपाल। तो इसका आंसर कौन, कौन सा हो जाएगा? इसका आंसर हो जाएगा Damodar, C is the right answer. The first hydro electric power plant in India was setup at, Bharat में पहला जल विद्युत संयंत्र स्थापित किया गया था कहाँ पे? First hydro electric power plant तो कहाँ किया गया था? शिव समुद्रम, शिव समुद्रम कावेरी नदी पे, ठीक है। The first hydro electric power plant in India was setup at, Bharat में पहला जल विद्युत संयंत्र स्थापित किया गया था शिवा समुद्रम, कहाँ पे? ये कावेरी नदी पे, ठीक है। इसका answer Shiva Samudram, B the right answer.
Nagarjuna Sagar dam is constructed on the river of, Nagarjuna Sagar dam कौन सा नदी पे है? तो याद रखना कृष्णा नदी पे। Shiva Samudram is island formed by the river of, कौन सा रिवर? शिवा समुद्रम कावेरी, इसका आंसर डी हो जाएगा। चलिए लॉन्गेस्ट डैम इन इंडिया बताइए, लॉन्गेस्ट डैम बताना है, हाईएस्ट नहीं पूछा, लॉन्गेस्ट पूछा है, तो कौन सा होगा? हीराकुंड डैम जो होगा लॉन्गेस्ट डैम है, ठीक है। हाईएस्ट पूछेगा तो भाखड़ा नंगल, भाखड़ा नंगल हो जाएगा, और हाईएस्ट पूछेगा मतलब लॉन्गेस्ट तो हीराकुंड डैम हो जाएगा, ठीक है। Name of the longest river in India, India का लंबा नदी, भारत की सबसे लंबी नदी का नाम बताइए। तो सबसे लंबा कौन सा है? गंगा नदी। कौन सा है? गंगा नदी। Where is Lonar lake, Lonar झील कहाँ पे है? कहाँ पे है दोस्तों? तो महाराष्ट्र में लोनार झील है, ठीक है, महाराष्ट्र में। लोनार लेक सिचुएटेड, चलिए तो महाराष्ट्र सेम क्वेश्चन हो गया ये तो। चलिए सैंतीस नंबर आइए। जम्मू और कश्मीर राज्य में बनाया जा रहा दुनिया का सबसे ऊंचा रेल पुल निम्नलिखित में से किस नदी पर होगा? World highest rail bridge being constructed in the state Jammu and Kashmir will be on which of the following rivers? Jhelum, Chenab, Indus, Ravi. तो कौन सा होगा ये? चेनाब नदी होगा। कौन सा? चेनाब, ठीक है। Which is which of the highest river basin of peninsular India, प्रायद्वीपीय भारत का सबसे ऊंचा नदी घाट कौन सा है? हाईएस्ट पूछा है, बताइए। Which of the following highest river basin of peninsular India, तो कौन सा होगा पेनिनसुलर इंडिया का हाईएस्ट पूछा तो कृष्णा नदी। कौन सा? प्रायद्वीपीय भारत का सबसे ऊंचा नदी घाट कौन सा है? तो कृष्णा नदी। कौन सा? कृष्णा। Which is वृद्ध गंगा किसे बोला जाता है? ये गोदावरी। अरे कहाँ चल गया? चलिए वृद्ध गंगा गोदावरी को, इसका आंसर बी हो जाएगा। Nashik is located on the bank of which river, Nashik किस नदी के किनारे बसा हुआ है? तो नासिक कौन सा नदी किनारे बसा हुआ है? देख सकते हैं आप लोग, महानदी, ताप्ती, कृष्णा, गोदावरी। नासिक, नासिक कौन सा नदी बताइए? तो नासिक जो है गोदावरी नदी किनारे बसा हुआ है। Which river is known as open sewer in India, Bharat में किस नदी को ओपन सीवर के नाम से जाना जाता है? ओपन सीवर के नाम से, बहुत ही अच्छा क्वेश्चन है, बताइए। ओपन सीवर के नाम से जाता है किसको? यमुना नदी को, ओपन सीवर यमुना रिवर। चलिए भागीरथी अलकनंदा किस संगम में मिलती है? भागीरथी और अलकनंदा, तो ये जगह देवप्रयाग, पहले भी हो चुका है क्वेश्चन।
निम्नलिखित में से कौन सी नदी अपना मार्ग बदलने के लिए प्रसिद्ध है? <laughs> बताइए। अपना मार्ग बदलने के लिए कौन सी नदी? नर्मदा, कोसी, ब्रह्मपुत्र, दामोदर। तो अपना मार्ग बदलने के लिए कौन सा नदी फेमस है? Which of the following river is famous for changing its path? तो कौन सा? कोसी नदी। In north east India river flow out of the country is. उत्तर पूर्व भारत में देश से बाहर बहने वाली नदी कौन सा? ब्रह्मपुत्रा, गंडक, कोसी, गंगा। तो ये कौन सा? ब्रह्मपुत्रा। चलिए, विजयवाड़ा कौन सा नदी के किनारे? विजयवाड़ा बताइए। तो विजयवाड़ा जो है वो कृष्णा नदी पे। कौन सा? विजयवाड़ा कृष्णा नदी। Which river flow between Satpura and Vindhya? Satpura और विंध्या के बीच में कौन सी नदी बहती है? सतपुरा और विंध्या कौन सा नदी बहती है? नर्मदा। कौन सा? नर्मदा। सतपुरा और विंध्या के बीच में गोदावरी, गंडक, ताप्ती, नर्मदा। तो नर्मदा सतपुरा और विंध्या के बीच में बहती है, ठीक है। इंपॉर्टेंट है, थोड़ा कंफ्यूज मत हो जाएगा। अच्छा इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है। सतपुरा और विंध्या के बीच में नर्मदा नदी फ्लो करती है, नर्मदा। सैतालीस। Which of the following river does not relates with Punjab? निम्नलिखित में से कौन सा नदी पंजाब से संबंधित नहीं है? <laughs> आसान सा है, दिमाग लगाइएगा तो बन जाएगा। सतलज, रावी, ब्यास तो है, ताप्ती नदी नहीं है। Last question of the day, अड़तालीसवां नंबर। सूरत किस नदी के किनारे स्थित है? सूरत कौन सा नदी के किनारे? नर्मदा, सरस्वती, माही, ताप्ती। तो कौन सा नदी? ताप्ती नदी के किनारे, ठीक है। तो चलिए उम्मीद करते हैं आप लोग को ये सेशन पसंद आएगा। अड़तालीस क्वेश्चन किए हैं, आप लोग कमेंट करके जरूर बताइएगा अड़तालीस में कितना आ रहा है। अड़तालीस में कम से कम तो पैंतीस आना चाहिए, ठीक है, पैंतीस प्लस आपको आना चाहिए, ठीक है। तो इसका मतलब तैयारी बढ़िया है आपका। ऐसे हम लोग करेंगे सेट बाय सेट, लगभग पाँच सौ क्वेश्चन करेंगे हम लोग ज्योग्राफी का भी, सब में पाँच पाँच सौ छः छः सौ क्वेश्चन का टारगेट है। Chemistry, physics, biology, medieval history, polity, geography, Indian history, सारा मतलब होता है जो बहुत बेहतरीन तरीका से एनसीईआरटी क्वेश्चन प्रीवियस ईयर सारा उसमें रहेगा मिला जुला, आसान से क्वेश्चन, आसान आसान और हार्ड दोनों रहेगा, ठीक है, कोई दिक्कत वाली बात नहीं। रेगुलर बेसिस पे देख रहे हैं तो कोई दिक्कत वाली नहीं होने वाला है, आपका सिलेक्शन हंड्रेड परसेंट हो जाएगा। यदि मैथ और रीजनिंग साइड से कर रहे होंगे तो कोई दिक्कत नहीं होगा वहाँ पे, ठीक है दोस्तों। चलिए फिर इसका पीडीएफ हम टेलीग्राम में डाल देंगे। मिलते हैं अगले वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।